नमस्कार, मैं स्वतंत्र कुमार और आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Shorthand Team पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दैनिक जागरण के संपादकीय से 435 शब्दों के डिक्टेशन को हम लोग लेने वाले हैं। इसे हम लोग दो अलग-अलग स्पीड में लेंगे। पहली बार में 70 की स्पीड में, दूसरी और आखिरी बार में इसी डिक्टेशन को हम लोग 80 की स्पीड में लिखने वाले हैं। अगर आपको इस डिक्टेशन के पीडीएफ की ज़रूरत है या इसमें आए हुए महत्वपूर्ण शब्दों की आउटलाइन को जानना चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। ग्रुप से जुड़ने के लिए इसी वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप ग्रुप से जुड़ सकते हैं। वहां से ज्वाइन होने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो सीधे आप अपने मोबाइल में टेलीग्राम ऐप को ओपन करें और वहां Shorthand Team को सर्च करके भी ग्रुप से जुड़ सकते हैं और पीडीएफ को प्राप्त कर सकते हैं। तो 70 की स्पीड में आपका डिक्टेशन स्टार्ट होगा 5 सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। अब तक करीब 16 लाख लोगों का टीकाकरण यही बताता है कि प्रारंभिक हिचक के बावजूद स्वास्थ्यकर्मी कोविड 19 रोधी टीका लगवाने के लिए आगे आ रहे हैं। यह हिचक टूटनी भी चाहिए थी क्योंकि उसका कोई आधार नहीं था। यह हिचक उन अफवाहों पर आधारित थी जिन्हें शरारती तत्वों, स्वयंभू विशेषज्ञों और साथ ही कुछ नेताओं ने संकीर्ण राजनीतिक कारणों से हवा दी। इससे बेहतर और कुछ नहीं कि आखिरकार संशयवादी और अफवाहों को बल देने वाले पस्त हो रहे हैं। इन तत्वों के पस्त होने से यह भी प्रकट होता है कि औसत भारतीय एक ओर जहां अपने दायित्वों के प्रति सचेत है, वहीं दूसरी ओर उन्हें भारत सरकार और टीके का निर्माण करने वालों पर भरोसा है। निसंदेह टीके को लेकर हिचक इसलिए भी टूटी क्योंकि उसे लगवाने के बाद लोगों को कोई खास परेशानी नहीं हुई। टीका लगवाने के बाद वैसी ही मामूली समस्याएँ आईं जैसी हर टीके के बाद आती हैं। हल्का बुखार, खुजली आदि तो ऐसे लक्षण हैं जो टीका लगने के बाद दिखाई ही देते हैं। वास्तव में इन लक्षणों से इसकी पुष्टि होती है कि टीका कारगर है। उम्मीद की जाती है कि आने वाले दिनों में टीकाकरण की रफ्तार और गति पकड़ेगी और वह वांछित लक्ष्य को हासिल करेगी। अच्छा होगा कि सरकार स्वास्थ्य कर्मियों के साथ साथ उन लोगों को भी टीका लगाना शुरू करे जो बारी से पहले उसे लगवाने के लिए तत्पर हैं। इसके तहत पुलिस कर्मियों, ऑटो रिक्शा वालों के साथ उन अन्य लोगों को प्राथमिकता दी जानी चाहिए जो अपने काम धंधे के सिलसिले में कहीं अधिक लोगों के संपर्क में आते हैं अथवा जिनका भीड़ वाले इलाकों में ज़्यादा आना जाना होता है। टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने के लिए इस अभियान में निजी क्षेत्र के स्वास्थ्य तंत्र को जितनी जल्दी संभव हो शामिल किया जाना चाहिए। सरकार को टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने और लोगों को उसमें सहयोग देने के लिए इसलिए तत्पर रहना चाहिए क्योंकि जितनी जल्दी कोरोना संक्रमण का खतरा दूर होगा, उतनी ही जल्दी आर्थिक व्यापारिक गतिविधियों को बल मिलेगा और जब ऐसा होगा तो आर्थिक हालात पटरी पर आएँगे। यह विशेष उल्लेखनीय है कि जिन देशों में भारत से पहले टीके लगने शुरू हुए थे, वहाँ टीकाकरण की रफ्तार धीमी है। भारत में महज छः दिन में 10 लाख लोगों को टीके लग गए, जबकि अमेरिका और ब्रिटेन में इतने टीके लगने में क्रमशः 10 और 18 दिन लगे। निसंदेह यह भी एक ऐसी उपलब्धि है जिसका दुनिया संज्ञान लेगी और भारत की क्षमता का लोहा मानेगी। वह इससे पहले से ही परिचित है कि भारत किस तरह विभिन्न देशों को कोरोना वैक्सीन की आपूर्ति करने में सक्षम है। स्टॉप। दोस्तों, इसी डिक्टेशन को दूसरी बार में हम लोग 80 की स्पीड में लेंगे और आपका समय स्टार्ट होगा पाँच सेकंड के बाद। तब तक के लिए आप रेडी रहें। स्टार्ट। अब तक करीब 16 लाख लोगों का टीकाकरण यही बताता है कि प्रारंभिक हिचक के बावजूद स्वास्थ्यकर्मी कोविड 19 रोधी टीका लगवाने के लिए आगे आ रहे हैं। यह हिचक टूटनी भी चाहिए थी क्योंकि उसका कोई आधार नहीं था। यह हिचक उन अफवाहों पर आधारित थी जिन्हें शरारती तत्वों, स्वयंभू विशेषज्ञों और साथ ही कुछ नेताओं ने संकीर्ण राजनीतिक कारणों से हवा दी। इससे बेहतर और कुछ नहीं कि आखिरकार संशयवादी और अफवाहों को बल देने वाले पस्त हो रहे हैं। इन तत्वों के पस्त होने से यह भी प्रकट होता है कि औसत भारतीय एक ओर जहां अपने दायित्वों के प्रति सचेत है, वहीं दूसरी ओर उन्हें भारत सरकार और टीके का निर्माण करने वालों पर भरोसा है।
निसंदेह टीके को लेकर हिचक इसलिए भी टूटी क्योंकि उसे लगवाने के बाद लोगों को कोई खास परेशानी नहीं हुई। टीका लगवाने के बाद वैसी ही मामूली समस्याएँ आईं जैसी हर टीके के बाद आती हैं। हल्का बुखार, खुजली आदि तो ऐसे लक्षण हैं जो टीका लगने के बाद दिखाई ही देते हैं। वास्तव में इन लक्षणों से इसकी पुष्टि होती है कि टीका कारगर है। उम्मीद की जाती है कि आने वाले दिनों में टीकाकरण की रफ्तार और गति पकड़ेगी और वह वांछित लक्ष्य को हासिल करेगी। अच्छा होगा कि सरकार स्वास्थ्य कर्मियों के साथ साथ उन लोगों को भी टीका लगाना शुरू करे जो बारी से पहले उसे लगवाने के लिए तत्पर हैं। इसके तहत पुलिस कर्मियों, ऑटो रिक्शा वालों के साथ उन अन्य लोगों को प्राथमिकता दी जानी चाहिए जो अपने काम धंधे के सिलसिले में कहीं अधिक लोगों के संपर्क में आते हैं अथवा जिनका भीड़ वाले इलाकों में ज़्यादा आना जाना होता है। टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने के लिए इस अभियान में निजी क्षेत्र के स्वास्थ्य तंत्र को जितनी जल्दी संभव हो शामिल किया जाना चाहिए। सरकार को टीकाकरण की रफ्तार बढ़ाने और लोगों को उसमें सहयोग देने के लिए इसलिए तत्पर रहना चाहिए क्योंकि जितनी जल्दी कोरोना संक्रमण का खतरा दूर होगा, उतनी ही जल्दी आर्थिक व्यापारिक गतिविधियों को बल मिलेगा और जब ऐसा होगा तो।
आर्थिक हालात पटरी पर आएँगे। यह विशेष उल्लेखनीय है कि जिन देशों में भारत से पहले टीके लगने शुरू हुए थे, वहाँ टीकाकरण की रफ्तार धीमी है। भारत में महज छः दिन में 10 लाख लोगों को टीके लग गए, जबकि अमेरिका और ब्रिटेन में इतने टीके लगने में क्रमशः 10 और 18 दिन लगे। निसंदेह यह भी एक ऐसी उपलब्धि है जिसका दुनिया संज्ञान लेगी और भारत की क्षमता का लोहा मानेगी। वह इससे पहले से ही परिचित है कि भारत किस तरह विभिन्न देशों को कोरोना वैक्सीन की आपूर्ति करने में सक्षम है। स्टॉप।